भगत का तात्पर्य है लीन हो जाने वाला। भगत सिंह बचपन से ही आज़ादी की लड़ाई के माहौल में पूरी तरह से लीन था। जब उसकी उम्र के बच्चे खेलते, पढ़ाई करते, तब वो किसी क्रांतिकारी पार्टी के साथ मिलकर ब्रिटिश सरकार के खिलाफ नारे लगाते। जलियांवाला बाग उसके दिलो दिमाग पर ऐसा छाया कि फिर उसने किसी रिश्ते की सुध नहीं ली। सिर्फ़ एक ही बात उनके दिमाग पर छाई रहती, आज़ाद भारत। अंग्रेज़ों से लड़ाई लड़ते लड़ते कब वो जवानी की दहलीज पर कदम रख बैठे, उन्हें खुद नहीं मालूम था। बस एक दिन।
सत श्री अकाल वीर जी।
और सत श्री अकाल सत श्री अकाल। आज इतने दिनों बाद इस दुकान का रास्ता कैसे भूल गए भगत सिंह जी? और कभी कभी हमारी दुकान पर भी चाय पीने आ जाया करो।
नहीं नहीं वीर जी, रास्ता कहाँ भूला हूँ? देश की सेवा में लगा हूँ ना, इसलिए कभी इधर कभी उधर आना जाना लगा ही रहता है। आप समझ ही सकते हो कि क्रांतिकारी का जीवन हुँ?
तो कहाँ तक पहुँची तुम्हारी क्रांति?
वीर जी, जिस दिन देश के हर एक नौजवान ने अपने खून की एक एक बूंद भी दे दी ना तो ये गोरे तो वैसे ही भाग जाएँगे। बस एक मौके की तलाश है।
हाँ हाँ मौका क्यों? बेकार की बात करते हो दोस्त। आज़ादी पाने के लिए चाहिए जुनून, हिम्मत, आत्मविश्वास, भावना। क्या इस तरह तुम्हें आज़ादी मिल जाएगी?
दोस्त, मैं तुम्हारा नाम तो नहीं जानता, पर हाँ इतना ज़रूर जानता हूँ कि मौके छोटे होते हैं और परिणाम बड़े।
जुल्म का नहीं बंदी हूँ, साधारण सा रखता हूँ अपना भेष। रगों में खून की जगह आज़ादी दौड़ती है, नाम है सुखदेव।
मेरे हाथ की लकीरों में वतन हिंदुस्तान सा दिखता है। रिश्तों के नाम की लकीरें मैंने खुद ही मिटा दी हैं।
यार मैंने कहावत सुनी थी, एक और एक मिल जाए तो ग्यारह होते हैं। सही है ना?
गलत। एक एक और एक मिल जाए तो एक सौ ग्यारह होते हैं। सही है ना?
सही है, बिल्कुल सही है।
बिल्कुल।
बच्चों, यूँ ही मज़ाक करते रहोगे तो देश को आज़ाद कैसे कराओगे? हवा में हाथ पैर मारने से कुछ नहीं होता। किसी भी काम को सही अंजाम तक पहुँचाने के लिए गुरु की आवश्यकता होती है।
विद्यालंकार जी, मैं आपका मतलब सही तरीके से समझा नहीं।
बच्चों, मंजिल पाने की चाह सबको होती है। मंजिल की राह में दिक्कतें तो आती हैं और इन दिक्कतों का सामना करना सिखाता है गुरु। चार पाँच लड़के इकट्ठे हो जाने से कोई क्रांतिकारी पार्टी नहीं बन जाती। अगर वाकई आज़ादी की मंजिल को पाना चाहते हो तो राम प्रसाद बिस्मिल जी की एच आर ए को अपना गुरु बनाओ।
चारे?
हाँ एच आर ए यानी हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन। हिंदुस्तान में कुछ एक पार्टियाँ हैं जो लगन, मेहनत, तन मन और धन से क्रांति में लगी हैं। उनमें से एक है एचआरए। आज़ादी पाना चाहते हो ना?
जी।
जी।
तो एचआरए से जुड़ो, एक सच्ची क्रांतिकारी पार्टी। राम प्रसाद बिस्मिल जी से मिलकर मेरा नमस्कार कहना, वो सब समझ जाएँगे। चलता हूँ। जय हिंद।
जय हिंद।
जय हिंद।
आओ भगत सिंह आओ। एचआरए में तुम्हारा स्वागत है। मुझे विद्यालंकर जी का संदेश मिल गया था।
जी।
मैंने सुना कि तुम हमारी पार्टी को ज्वाइन करना चाहते हो।
जी बिस्मिल जी।
भगत सिंह जी अगर बुरा ना मानो तो एक सवाल पूछने की आज्ञा है।
क्यों शर्मिंदा करते हो पंडित जी? आज्ञा क्या हुक्म दीजिए।
तुम हमारी पार्टी ज्वाइन क्यों करना चाहते हो?
मैं अपने देश से बहुत प्यार करता हूँ। मेरा मेरा एक सपना है कि मैं मैं अपने देश के लिए अपनी जान दे दूँ।
ओ।
मैंने बचपन से ही एक सपना देखा है पंडित जी, आज़ाद भारत का सपना। और और मैं
<laughs> जवानी का खून है, सपने भी देखेगा और जोश भी मारेगा। भगत सिंह जी, जवानी में खून गर्म होता है, लेकिन गर्म खून और सफलता का आपस में कोई मेल नहीं। सपने देखना तो आसान है, पर उसको पूरा करना <laughs> भगत सिंह एक एक पल में सौ सौ बार मरना पड़ता है। तुम जाओ जाओ भगत सिंह। धरती माँ धरती माँ कहते रहते हो। अरे बर्फ़ पे नंगा लिटाकर दो कोड़े भी पड़े ना तो मुँह से धरती माँ की जगह सिर्फ़ माँ निकलेगा। किताबी बातें सिर्फ़ किताब में ही अच्छी लगती हैं भगत सिंह जी। खून को पानी की तरह बहाना पड़ता है। तुम्हें क्या मालूम खून का रंग कैसा होता है?
ये क्या भगत सिंह, तुमने अपना हाथ क्यों काट लिया?
खून का रंग सबका एक जैसा होता है बिस्मिल साहब, पर उसको बहाने में जिस हिम्मत की ज़रूरत होती है, वो हर किसी में नहीं होती। जलियांवाले बाग में बहे खून को अपने अंदर महसूस करता आ रहा हूँ। इस इस देश से मेरा एक दिन इस तरह से नाता होगा, जैसे धड़कनों का आपस में दौर हो। सूरज, चाँद, सोना, चांदी, रिश्ते, नाते, नहीं इन सबका ख्वाब। बस आज़ाद भारत में बहती हवाएँ मेरे चारों ओर। ख्वाब देखा है तो पाने की हिम्मत भी रखता हूँ। हारेगा वो जिसका दिल कमज़ोर हो।
वाह वाह भगत सिंह, वाह। आज बहुत दिनों बाद एक सच्चे क्रांतिकारी से मुलाकात हुई है। अब इन गोरों से लड़ने का मज़ा दुगना हो जाएगा। शाबाश भगत सिंह, शाबाश।
माफ़ करना पंडित जी, हम कुछ क्रांतिकारी मिलकर अंग्रेज़ों से नहीं लड़ सकते। आवाम की ताकत का हमारे साथ होना बहुत ज़रूरी है। हमें हर प्रदेश की क्रांतिकारी पार्टी को इकट्ठा करना होगा। मिलकर चलेंगे तो जीत जाएँगे।
हमें अपने एक एक मकसद की जानकारी एक एक घर तक पहुंचानी होगी।
हम ब्रिटिश सरकार से निहत्थे नहीं लड़ सकते। उनसे मुकाबला करने के लिए हमें हथियारों की ज़रूरत पड़ेगी।
और ये सब इकट्ठा करने के लिए रुपया पैसा इकट्ठा करना होगा।
हम अपनी अपनी तरफ़ से भी इकट्ठा करें, तब भी शायद हमारी ज़रूरत पूरी ना होगी।
पंडित जी, क्यों ना हम किसी सीट को लूट लें?
नहीं, अपनों से ही पैसे लूटना और अपनों पर ही खर्च करना बिल्कुल नहीं।
फिर पंडित जी,
लूटना है तो क्यों ना इन गोरों को लूटें। हम अब की बार सरकारी खजाना लूटेंगे। हर महीने की नौ तारीख को सरकारी ट्रेन सरकारी पैसा लेकर एक जगह से दूसरी जगह जाती है। काकोरी स्टेशन पर रुकने के लिए जब ट्रेन धीमी होगी, बस तभी।
तभी हम गोरों से अपना ही पैसा वापस लूट लेंगे।
हाँ।
9 अगस्त 1925 को एचआरए के सभी क्रांतिकारियों द्वारा काकोरी स्टेशन पर सरकारी खजाना लूट लिया गया। सरकार तिलमिला उठी। सरकार ने सभी को, जो इसमें शामिल थे एक एक करके गिरफ़्तार कर लिया। कुछ एक क्रांतिकारी ही बच पाए।
भगत भगत सुना है सबके सब पकड़े गए, कोई भी नहीं बचा।
और और पंडित जी?
पंडित जी भी हर बार की तरह बच गए। सुना है मामला शांत होने तक वो पटना चले गए होंगे।
अंग्रेज़ों को हमारे सभी ठिकानों का पता चल चुका होगा। शायद उस ठिकाने का भी जहाँ हमने सारा रुपया पैसा और सारे हथियार रखे हैं।
तुम सही कहते हो भगत, इससे पहले गोरे वहाँ तक पहुँचे, हमें वहाँ से सारा सामान निकालना होगा।
लेकिन लेकिन सुखदेव यह भी तो हो सकता है कि पुलिस वहाँ पहले ही पहुँच चुकी हो। हम हम वहाँ जाएँ और पहले मैं पहले मैं वहाँ जाऊँगा। हाँ तुम मेरा इशारा पाते ही आ जाना और हम सारा सामान वहाँ से निकाल लेंगे। ठीक है?
हाँ जिंदाबाद।
इनकलाब।
सरकारी खजाना लूटने के बाद पुलिस बिस्मिल को तलाश कर रही थी। बिस्मिल की जगह एचआरए ने कमान संभाली। एचआरए के पूर्व कार्यकर्ता चंद्रशेखर आज़ाद थे। चंद्रशेखर आज़ाद की भगत सिंह से पहली मुलाकात थी। पार्टी के बिखर जाने से आज़ाद भी परेशान थे कि आगे क्या किया जाए।
सब कुछ खत्म हो गया। इतने सालों की मेहनत सब पानी में मिल गई। इतनी जल्दी कैसे? अभी तो बहुत कुछ करना बाकी था।
अभी तो ठीक से हम अपने पैरों पर खड़े भी नहीं हुए थे कि कि सब कुछ खत्म हो गया।
पंडित जी, हौसला रखिए।
कहाँ से लाऊं हौसला भगत? कहाँ से लाऊं हौसला? मकान बनाने में पूरी ज़िंदगी निकल जाती है और भूकंप का एक झटका सब कुछ बर्बाद कर देता है। कितनी लगन से पार्टी बनाई थी मैंने, सबके सब पकड़े गए।
पंडित जी, हम हैं ना, शरीर को बांधा जा सकता है, विचार नहीं। अब हम अपना मकसद पूरा करने के लिए खून बहाएँगे। इनकलाब की आग अब और ज़ोर से भड़केगी। पंडित जी, आज़ादी की इस आग में डाल दें भगत सिंह नाम का घी।
शाबाश भगत, शाबाश। बिस्मिल जी से तुम्हारी तारीफ़ सुनी तो थी, आज तुम्हारे विचारों में तुम्हारी देशभक्ति को भी देख लिया है मैंने।
सुखदेव एक एक प्रदेश की एक एक क्रांतिकारी पार्टी जो हमारे विचारों से सहमत हो, इकट्ठा करो। सबको यह बात पहुँचा दो कि अगर आज़ादी की चाह है तो 9 सितंबर को फिरोज शाह कोटला में मिले।
भगत सिंह भगत सिंह।
हाँ हाँ पंडित जी। शांत हो जाइए। मैं ये कहना चाहता हूँ, हम कब तक यूँ ही सांप्रदायिकता, रंग रूप व भेदभाव के आधार पर एक दूसरे से लड़ते रहेंगे? जरा जरा सी बातों को बड़ा मुद्दा बना दिया जाता है और नाम दे दिया जाता है हिंदू मुस्लिम फसाद का।
फिर हम क्या करें भगत? हमको इसको रोकने के लिए कुछ ना कुछ तो करना ही पड़ेगा।
आप सब लोग जानते हैं हम इतने सालों से गुलाम क्यों हैं?
क्यों?
हमारे गुलाम होने का कारण है हम लोगों में एकता का ना होना। पंजाब वाले पंजाब को आज़ाद कराने में लगे हैं, महाराष्ट्र वाले महाराष्ट्र को। कलकत्ता वालों को अपनी ज़मीन से मतलब है तो यूपी वाले अपनी एक अलग पार्टी बनाकर आंदोलन कर रहे हैं। मामूली सी चींटियाँ भी जब लड़ने जाती हैं तो एकजुट हो जाती हैं। अरे हम तो इंसान हैं, किसी की तरफ़ एक एक उंगली उठाओगे तो तोड़ दी जाएगी, लेकिन जब सारी उंगलियों को मिलाकर मुट्ठी बनाओगे तो आज़ादी आएगी।
इनकलाब जिंदाबाद!
जिंदाबाद जिंदाबाद।
इनकलाब!
दोस्तों, हिंदू का हा और मुसलमान का माँ, दोनों को मिला दिया जाए तो हम बनता है। हम यानी एकता, यानी ताकत।
मैं राजगुरु पुणे से मैं अपने सभी साथियों की तरफ़ से वादा करता हूँ कि हम सब तुम्हारे साथ हैं।
हम सब तुम्हारे साथ हैं।
ब्रिटिश सरकार के बाशिंदे हैं एक लाख और हम तीस करोड़ से भी ज़्यादा। एक दिन, एक तारीख, एक समय तय करो और बोल दो हमला इन गोरों के महलों पर। ये क्या इनका बाप भी छोड़ेगा हमारा हिंदुस्तान?
इनकलाब जिंदाबाद! इनकलाब जिंदाबाद!
दोस्तों, मेरी तरह आप सबने भी आज़ाद भारत का सपना देखा होगा। आज़ाद हवाएँ, आज़ाद पंछी, आज़ाद कदम, आज़ाद विचार। लेकिन आज़ाद होने का मतलब ब्रिटिश सरकार से देश को आज़ाद कराना नहीं है। गोरों की सरकार से आज़ाद हो जाएँगे तो दूसरी सरकार के गुलाम हो जाएँगे हम। इस देश को सरकार नहीं, इस देश को चलाता है किसान। और किसान की एक एक हड्डी तोड़ रखी है सरकार ने। जब एक एक आदमी आज़ाद होगा, धर्म से, छूत अछूत से, सांप्रदायिकता से, किसान आज़ाद होगा, आम आदमी आज़ाद होगा, यह होगा हमारा भारत, एक आम आदमी का आज़ाद भारत। हमारी एसोसिएशन एक आम आदमी के लिए लड़ेगी। इसलिए हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन का नाम बदलकर होगा हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन, और हमारा नारा होगा इनकलाब इनकलाब चंद्रशेखर जी ने कहा था कि इस मीटिंग में जो भी फैसला होगा वो उन्हें मंजूर होगा।
जिंदाबाद! जिंदाबाद!
इस एसोसिएशन का ब्रिटिश हुकूमत के खिलाफ पहला वार होगा साइमन कमीशन पर। इस बार हमारे नारों के साथ साथ एक आवाज़ और गूंजेगी, और वो होगी लाला लाजपत राय की।
इनकलाब जिंदाबाद! इनकलाब जिंदाबाद!
भगत जी, मैं राजगुरु फ्रॉम पुणे।
हाँ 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 बोलिए।
काफ़ी समय से आपके किस्से सुनते आ रहा हूँ। मैं आपको अपना आदर्श मानता हूँ। मेरी एक चाह है आपसे, इनकार ना कीजिएगा। बस बस एक ही सपना है, आपके साथ ही जीऊँगा और और आपके साथ ही मरूँगा।
राजगुरु जी, ये मेरे लिए भी खुशी की बात है।
भगत की माँ को ये एहसास हो गया कि कहीं मेरा भगत क्रांति की आग में जल न जाए, इसलिए उसने भगत को चिट्ठी लिखकर बुलवाया।
बाबूजी सत श्री अकाल।
सत श्री अकाल
सत श्री अकाल।
सत श्री अकाल पुत्र। चंगा है पुत्र?
चंगा बीजी चंगा। ओए चुटकी कैसी है?
ਤੁਹਾਡੀ ਬੜੀ ਯਾਦ ਆਂਦੀ ਹੈ ਵੀਰ ਜੀ।
ਹम्म ਹੁਣ ਮੈਂ ਆ ਗਿਆ ਨਾ। ਚੰਗੀ ਹੈ ਨਾ ਮਾਂ? ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ ਤੁਹਾਨੂੰ?
ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੇਖਦੀ ਆਂ ਤੇ ਚੰਗੀ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਆ ਪੁੱਤਰ। ਨਹੀਂ ਵੇਖਦੀ ਆਂ ਤੇ ਮਰ ਜਾਂਦੀ ਆ।
शुभ शुभ बोल बेबे, हुण मैं आ गया ना तुसी एकदम ठीक हो जाओगे।
जा पुत्र जा, सफ़र से आया है, आराम कर ले, थक गया होगा पुत्र, जा।
जी बेबे।
भगत सिंह की माँ, बात करी तुमने भगत सिंह से शादी के बारे में?
हाँ अजी मौका देखकर मैं बात कर लूँगी। माँ हूँ ना मैं, मेरी बात नहीं टालेगा। अरे कितना मज़ा आ रहा है ना।
सच में।
चुटकी चला जा, चल बहुत सारी मिठाइयाँ भी तो बैठनी है।
ओ छुटके, यहाँ ये शोर कैसा है?
ये शोर नहीं वीर जी, ये तो जश्न है।
जश्न? आज बैसाखी तो नहीं है।
आज आपको देखने पड़ोस से गाँव के सरदार आए हैं। तुम जल्दी से तैयार हो जाओ वीर जी, नीचे आओ।
भगत पुत्र।
है कि बेबे, तुसी मेरे ब्याह दी सोच रहे हो?
अरे पुत्र, हर माँ का एक सपना होता है कि उसका बेटा घोड़ी पर बैठकर जाए और सुंदर सी वोटी लेकर आए। तू करेगा ना अपनी माँ का सपना पूरा हाँ?
माँ, तेरे लिए तो जान हाजिर है, लेकिन जिस राह चल रहा हूँ वहाँ रिश्ते कोई मायने नहीं रखते।
क्या पुत्र?
वहाँ वहाँ सिर्फ़ एक ही रिश्ता होता है और वो है देश से प्रेम का। माँ, मैं मैं शादी नहीं कर सकता।
हाँ?
भगत सिंह, तो क्या हमारे सपने अधूरे रह जाएँगे? कभी पूरे नहीं होंगे?
सपना ही तो पूरा करने में लगा हूँ बाबूजी। तीस करोड़ हिंदुस्तानियों के तीस करोड़ सपने, जिनमें से एक सपना आपका भी है।
ओ भगत सिंह, ओ भगत सिंह, तू अपनी उम्र के मुंडों के साथ क्यों नहीं रहता?
बाबूजी, अंग्रेज़ साडा देश छड़ के जानते क्यों नहीं?
अब, अब हम सब भी तो तेरे हैं भगत, माँ बाप भाई बहन दोस्त।
मेरे पास सिर्फ़ माँ है और वो मुझे वो मुझे बंदी दिखाई देती है।
और, और भगत समझ यार समझ।
यही तो मैं भी कह रहा हूँ, समझ यार समझ।
ओए पुत्र, कुट कुट के मर जाएगा।
आज़ाद हवा में सांस लूँगा तो फिर जी जाऊँगा।
भगत, पुत्र,
भगत, मैं कुछ नहीं जानती, तुझे मेरी बात माननी पड़ेगी पुत्र।
माँ, माँ,
मैंने कुछ नहीं पता, बस बहुत जिद्दी हो गया तू, बहुत जिद्दी हो गया
माँ सुन तो सही।
ना। भगत सिंह की माँ ने एक दिन भगत सिंह और तेजा सिंह की लड़की की आपस में मुलाकात करवा दी। माँ ने ये महसूस किया शायद ये मुलाकात भगत को शादी करने पर मजबूर कर दे। 30 अक्टूबर 1928 का दिन साइमन गो बैक के नारों से गूंज रहा था।
सभी क्रांतिकारी पार्टियाँ लाला लाजपत राय और भगत के नारों के साथ अपनी आवाज़ मिला रही थी। साइमन ये बर्दाश्त न कर सका और उसने लाठी चार्ज का ऑर्डर दे दिया, जिसमें लाला जी की मौके पर ही मौत हो गई। हर बार की तरह इस बार भी गांधी जी ने अहिंसा का विद्रोह किया। इधर लाला जी की चिता की आग भड़क रही थी तो उधर एचआरए के हर एक नए पुराने क्रांतिकारी के मन में बदले की आग भड़क रही थी।
पंडित जी, ये लीजिए चाय।
नहीं नहीं पी जाएगी मुझसे ये चाय।
पी लीजिए ना पंडित जी।
अपने आप को अनाथ महसूस कर रहा हूँ मैं। ऐसा लग रहा है कि एक बच्चे के सामने उसके बाप का खून कर दिया गया है और वो बच्चा कुछ भी नहीं कर सकता हो। लाखों सुइयाँ शरीर में एक साथ चुभती सी महसूस हो रही है मुझे। एक के बाद एक कड़ी टूटती जा रही है और और कोई भी कुछ नहीं कर पा रहा है।
कर रहे हैं ना सब, कुछ न कुछ कर रहे हैं। कोई साइमन के खिलाफ नारे लगा रहा है, कोई शोक प्रकट कर रहा है तो कोई निंदा।
हम ऐसे हाथ पे हाथ धरे बैठे तो नहीं रह सकते। हमें लाला जी की मौत का बदला लेना होगा।
लेकिन कैसे?
स्कॉट का खून कर दो।
ठीक, बिल्कुल ठीक। स्कॉट को जहन्नुम पहुँचाने के लिए कौन कौन चलेगा मेरे साथ? हम सब। इस काम को अंजाम देने के लिए प्लानिंग बनाने की ज़िम्मेदारी तुम्हारी है सुखदेव।
शुक्रिया पंडित जी।
भगत सिंह राजगुरु
जी।
जी।
जय गोपाल हम चारों मिलकर करेंगे वध इस स्कॉट का।
जी।
इनकलाब! जिंदाबाद! इनकलाब! जिंदाबाद! बजरंग बली की! जय! बजरंग बली की! जय!
भगत सिंह, राजगुरु, चंद्रशेखर आज़ाद, जय गोपाल, इन सबने मिलकर स्कॉट को मारने की योजना बनाई। परंतु 17 दिसंबर 1928 को स्कॉट की जगह सैंडर्स को मार दिया। सैंडर्स को मारने की खबर जैसे ही ब्रिटिश सरकार के कानों तक पहुँची तो उन्होंने इस हत्या का विरोध किया। भगत सिंह की क्रांति दिन ब दिन तेज होती जा रही थी। ब्रिटिश सरकार को ये आभास हो चला था कि अगर भगत को नहीं रोका गया तो शायद ये आँच उनकी सरकार तक भी आ सकती है।
कौन है वो लोग जिन्होंने हमारे सर का मर्डर कर दिया है?
सर भगत सिंह और उसके साथी ने।
Who is Bhagat Singh?
Sir Bhagat Singh H S R A का क्रांतिकारी है। आपकी सरकार से बहुत नफरत करता है वो।
I see.
Hindu मुस्लिम का मेल कराता है सर। देश पर कविताएँ लिखता है। सुना है कि सैंडर्स सर को मारकर उनकी एसोसिएशन ने लाला लाजपत राय की मौत का बदला लिया है। पता नहीं सर इतनी हिम्मत कहाँ से आ गई इन लड़कों में।
He is a very dangerous man. Arrest all of them. Now.
Yes sir.
Saunders की दिन दहाड़े हत्या करने की खबर सुनते ही ब्रिटिश सरकार के पांव के नीचे से जैसे ज़मीन निकल गई। चारों के नाम वारंट जारी कर दिया गया। वॉयसराय ने उनको पकड़ने के लिए चप्पे चप्पे पर पुलिस बिठा दी। भगत सिंह, चंद्रशेखर आज़ाद, राजगुरु, सुखदेव की भाभी का सहारा लेकर वहाँ से निकलने में कामयाब रहे। क्रांतिकारी गतिविधियों को बनाए रखने के लिए अब की बार एचएसआरए ने कलकत्ता को चुना।
ये देखिए पंडित जी, क्या लिखा है अखबार में?
क्या लिखा है इसमें?
कुछ आतंकवादियों द्वारा स्कॉट का कत्ल। हमारी छवि आतंकवादियों की बनाई है इन गोरों ने।
हमारे साथ साथ पूरा देश चाहता था कि लाला जी की मौत का बदला लिया जाए। इस काम को हमने अपनी जान पर खेल कर अंजाम दिया। फिर हम आतंकवादी कैसे हो गए? क्या कांग्रेस कुछ भी नहीं करेगी हमारे लिए?
कांग्रेस सिर्फ़ कुर्सी चाहती है। उसकी नज़र में क्रांतिकारी और आतंकवादी एक ही हैं।
क्यों?
क्योंकि हम सब उनकी बातों से सहमत नहीं हैं, इसलिए खाट पर बैठ बैठकर लोग काट हो गए हैं। हमें किसी की भी मदद की ज़रूरत नहीं है।
कहीं हमारे इनकलाब का सपना अधूरा न रह जाए।
ब्रिटिश सरकार ने हमारा ओहदा हमारी आवाम के सामने एक आतंकवादी का रखा है। इससे पहले कि जनता हमें पूरी तरह से आतंकवादी समझे, हमें अपने एक एक मकसद की जानकारी जनता तक पहुंचानी होगी कि हम आम आदमी के लिए लड़ रहे हैं, अपनी आज़ादी के लिए लड़ रहे हैं, तभी हमारा देश हमें समझेगा, हमें जानेगा।
अब की बार हमें ऐसा धमाका करना होगा जिसकी गूंज पूरे भारत में सुनाई दे।
ब्रिटिश सरकार द्वारा किसानों व मजदूरों पर अत्याचार हो रहा था। सरकार इनसे विरोध करने का हक छीनने में लगी थी। भगत सिंह को ये बात नागवार लगी। किसानों और मजदूरों का हक वापस दिलाने की ज़िम्मेदारी भी भगत सिंह ने उठाई।
कब तक कब तक शोषित वर्ग पर नाजायज ताकत का इस्तेमाल किया जाएगा? मालिक मजदूर का, गोरे कालों का कब तक शोषण करेंगे? फ़सलें उगाने वाले किसान के पास खाने के लिए दो दाने नहीं होते और सरकारी गोदाम अनाजों से भरे रहते हैं। गरीब और गरीब होता जा रहा है और अमीर और अमीर।
जब एक आम आदमी आज़ाद होगा तभी होगा हमारा भारत आज़ाद।
अब की बार हमें ऐसा कुछ करना होगा जो जनता के हित में हो और ब्रिटिश सरकार की नींव तक हिल जाए।
यही तो सोचना है।
एक ऐसा धमाका जिससे इंग्लैंड में बैठी रानी तक के पैरों के नीचे से ज़मीन निकल जाए।
अब की बार हम बम फोड़ेंगे।
बम?
हाँ बम।
लेकिन कहाँ?
दिल्ली में, असेंबली के अंदर।
असेंबली में? लेकिन असेंबली में ही क्यों?
सरकार ट्रेड डिस्प्यूट बिल और पब्लिक सेफ्टी बिल के ज़रिए मजदूरों का हक मारने में लगी है। अगर ये बिल पास हो गए तो मजदूर किसी नाजायज बात का विरोध भी नहीं कर सकेगा। स्ट्राइक करना गैर कानूनी हो जाएगा और विरोध करने वालों को बिना किसी सबूत के जेल भेज दिया जाएगा। आने वाली आठ अप्रैल को वेलस रॉय इस बिल को पास करवाने की कोशिश करेगा। बस तभी हम बम फेंकेंगे और इस बिल का विरोध करेंगे।
लेकिन इस बात का विरोध दूसरे तरीके से भी तो किया जा सकता है। फिर बम ही क्यों?
क्योंकि बहरों को सुनाने के लिए धमाके की ज़रूरत होती है।
भगत, पुलिस हमें पहले से ही ढूंढ रही है। अगर इस धमाके में किसी की जान चली गई तो?
बम जानबूझकर खाली जगह फेंका जाएगा। बम फेंकने के पीछे सिर्फ़ एक ही मकसद होगा ब्रिटिश सरकार तक अपनी बात पहुंचाना कि पंछी ने पिंजरे में फड़फड़ाना शुरू कर दिया है। और जब पंछी फड़फड़ाता है तो पिंजरे की कोई औकात नहीं रह जाती।
शाबाश भगत, शाबाश। इससे हमारी बात जनता और सरकार दोनों तक पहुँच जाएगी।
हमारी तरफ़ से जो भी जाएगा वापस नहीं आएगा, गिरफ्तारी देगा।
लेकिन क्यों भगत?
गिरफ्तारी देने से ये बात साफ़ हो जाएगी कि हम सब क्रांतिकारी हैं, आतंकवादी नहीं। हम भी हिंदुस्तान की जनता का एक अंश हैं और उन्हीं के लिए लड़ रहे हैं। कोर्ट केस के दौरान हम अपनी बात उनके सामने रखेंगे और मनवाएँगे भी। इस काम को अंजाम तक पहुँचाने के लिए मेरे साथ चलेगा बटुकेश्वर दत्त। पंडित जी, बस आपके आशीर्वाद की ज़रूरत है।
भगत भगत आज तुमने मुझे निशब्द कर दिया।
इनकलाब!
जिंदाबाद!
इनकलाब!
जिंदाबाद!
इनकलाब!
जिंदाबाद!
8 अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस को जब वॉयसरॉय नेशनल असेंबली में बिल पास करवा रहा था, तब भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त ने असेंबली में बम फेंका। इनकलाब जिंदाबाद, साम्राज्यवाद मुर्दाबाद के नारों से असेंबली गूंज उठी।
तुम पर ये आरोप है कि असेंबली में बम फेंक कर तुम सबको मारना चाहता है।
योर ऑनर, ये सब झूठ है। हम किसी को मारना नहीं चाहते थे।
फिर तुमने असेंबली में बम क्यों फेंका?
बम फेंकने से आज तक किसी का कोई फ़ायदा नहीं हुआ है। हमने बम को जानबूझकर इतनी दूर फेंका जिससे कोई नुकसान ना हो।
बात तुमने असेंबली में बम क्यों फेंका?
ब्रिटिश सरकार लोगों की चीखें पुकारे सुन सुनकर बहरी हो गई है। नारों की गूंज तो आप लोगों के कानों में पड़ती ही नहीं। इसलिए बहरों को सुनाने के लिए धमाके की ज़रूरत होती है। ये धमाका इसलिए किया गया कि हमारी बातें सरकार तक पहुँचे। सबको पेट भर खाना खिलाने वाला किसान आज भूखा मर रहा है। ट्रेड डिस्प्यूट बिल के ज़रिए मजदूरों से विरोध करने का बुनियादी हक भी छीन लिया आपने। सरकार इनकी तरफ़ भी ध्यान दे, इसलिए ये बम फोड़ा गया। इस बम के ज़रिए हम अपने देश के नेताओं को भी बताना चाहते हैं कि कहने और करने में फ़र्क होता है।
वक्त आने पे बता देंगे तुझे ये आसमां।
हम अभी से क्या बताएँ, क्या हमारे दिल में है?
सरफरोश की तमन्ना अब हमारे दिल में है।
देखना है ज़ोर कितना बाजुए कातिल में है।
चलो आ खाने का समय हो गया है। चलो खाना खा लो।
सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है।
देखना है ज़ोर कितना बाजू ये। ये खाना है?
खा लो खा लो। तुम्हारे लिए एकदम जायकेदार एकदम स्पेशल खाना है जो अंग्रेज़ों के महलों से चलकर सिर्फ़ तुम लोगों के लिए आया है।
अच्छा आओ भाइयों ये ये कोई खाना है? ऐसा खाना तो जानवर भी नहीं खाते। हम कैसे खाएँगे?
खा लो खा लो यहाँ पर यही खाना मिलता है। तभी तो कह रहा था अंग्रेज़ों के महलों से चलकर तुम्हारे लिए आया है ये जायकेदार स्पेशल खाना। वो लोग छोड़ देते हैं और हम लोग खा लेते हैं। खा लो।
मैं इस खाने को हरगिज नहीं खाऊँगा।
खाना है तो खाओ नहीं तो नहीं बाहर में जाओ।
मैं नहीं खाऊँगा।
यहाँ पर यही खाना मिलता आया है और आगे भी मिलता रहेगा। तुम्हारे लिए हम इस जेल के तौर तरीके नहीं बदलने वाले। और ना शोर मचाओ, ये खाना चुपचाप खा लो।
मैं नहीं खाऊँगा।
कब तक?
जब तक खाने लायक खाना नहीं मिलता।
देखते हैं कब तक भूखे रहते हो तुम।
देखते हैं तुम हमें कब तक भूखा रखते हो।
इस केस को दिल्ली के कोर्ट से court of special magistrate Lahore में ट्रांसफ़र कर दिया गया और वहाँ।
Your Honor, please allow me to start the case.
You may.
Your Honor, Bhagat Singh और बटुकेश्वर दत्त ने ये मान लिया है कि असेंबली में बम इन्होंने ही फेंका, लेकिन बम फेंकने के पीछे सिर्फ़ यही दोनों ही नहीं थे, इनके और साथी भी थे। रेड में पुलिस ने सबको गिरफ़्तार कर लिया है, सबको पेश करने की परमिशन है।
परमिशन है।
इनकलाब जिंदाबाद! इनकलाब
जिंदाबाद!
दोस्त, यहाँ कैसे?
दोस्ती की है, निभाएँगे नहीं क्या?
<laughs> बिल्कुल सही कहा तुमने।
Your honour, सरकारी गवाह घोष को विटनेस बॉक्स में बुलाना चाहूँगा।
हम्म।
मिस्टर दत्त, ये सारा इधर देखिए, क्या आप इन सबको जानते हैं?
जी।
Identify them.
Bhagat Singh,
हैं?
बटुकेश्वर दत्त,
हम्म
गया प्रसाद, शिव वर्मा, सुखदेव, कमल तिवारी, राजगुरु,
हम्म हम्म ओके हम्म हम्म
जयदत्त कपूर,
Just go in detail, go in detail.
बम को फेंकने का प्लान आज़ाद, भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु ने बनाया था। ये जतिन दा ने इनको बम बनाना सिखाया था।
Okay.
और इस काम में मैं घोष और इनके ये सभी साथी शामिल थे।
Okay, so you'll see, Your Honor, this is the case.
गद्दार!
देशद्रोही!
छोड़ूँगा नहीं तुझे।
The court is adjourned for the day till the next date.
भगत, मैं ये क्या सुन रहा हूँ? तूने ये क्या हट लगा रखी है? खाना नहीं खाएगा? अरे खाना नहीं खाएगा तो जिएगा कैसे? और जिएगा नहीं तो लड़ेगा कैसे?
मैं नहीं खाऊँगा।
आपको अच्छा खाना चाहिए ना? मैं किसी ना किसी से कहकर मंगवा दूँगा।
बात मुझे अच्छा खाना खिलाने की नहीं है, बात है सबकी। मैं खुद तो सब कुछ सहन कर सकता हूँ, लेकिन किसी की तकलीफ़ मुझसे बर्दाश्त नहीं होती।
तो फिर इस लड़ाई में मैं भी तेरे साथ हूँ।
हम सब तुम्हारे साथ हैं।
क्यों बचपना करते हो दोस्तों? मैं लड़ तो रहा हूँ।
सारी लड़ाइयाँ साथ साथ लड़ी हैं भगत, तो इस लड़ाई के लिए हम तुम्हें कैसे अकेला छोड़ दें?
जिद मत करो, मेरी बात
हम सबने वादा किया था कि हर कदम साथ में बढ़ेगा, फिर हमारे कदम पीछे कैसे रह सकते हैं?
आसान नहीं है।
मुश्किल भी तो नहीं लग रहा।
एक एक पल में सौ सौ मौतें मिलेंगी।
कुछ मिल ही रहा है ना?
जिद मत करो।
अब सिर्फ़ भूख हड़ताल करेंगे।
सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है।
देखना है ज़ोर कितना बाजुए कातिल में है।
मैं भी देखता हूँ कब तक जिद पर अड़ता है। ज़बरदस्ती खिला। देखता हूँ कैसे नहीं खाता। खा खा।
ओ, ओ, मैं नहीं खाऊँगा जब तक हमारी मांगे पूरी नहीं की जाती।
तू यहाँ अपनी मांगों को लेकर भूख हड़ताल पर अड़ा है और वहाँ अंग्रेज़ों के घरों में पार्टियाँ चल रही हैं। तेरी मांगे तो उन्होंने अभी तक सुनी भी नहीं है।
आज नहीं तो कल ज़रूर सुनेंगे।
भगत, भगत, मैं अंग्रेज़ों का मुलाजिम हूँ तो क्या हुआ? अरे मैं एक हिंदुस्तानी भी हूँ। मेरी बात मान ले भाई। भगत, खाना खा ले।
हाँ, मैं भी तो हिंदुस्तानी होने के नाते लड़ रहा हूँ, हिंदुस्तान के लिए।
हिंदुस्तान के हर एक बच्चे की जुबां पर भगत सिंह का नाम था। भगत सिंह के क्रांति की आग अब इतनी ज़ोर से जल रही थी कि सभी सरकारों को अपनी कुर्सियाँ जलती दिखाई दे रही। वॉयसराय को महसूस हो चुका था कि भगत सिंह की भूख हड़ताल खत्म नहीं की गई तो उसके भी हाथ जल जाएँगे। इसलिए वॉयसराय ने भगत सिंह की सभी मांगों को स्वीकारा, लेकिन तब तक भगत सिंह का एक क्रांतिकारी सदस्य जतिंदा इस भूख हड़ताल की भेंट चढ़ चुका था।
Let the case be started. ये तो your honour साबित हो चुका है कि बम भगत सिंह और उनके साथियों ने बनाया और फेंका। इससे ये भी साफ़ हो गया है कि मुजरिमों को जुर्म करने की आदत सी हो गई है। It's like a habit, you know.
आप कहना क्या चाहते हैं?
Your Honor, बम फेंकना तो इस केस की दूसरी कड़ी है। पहली कड़ी है स्कॉट मर्डर केस।
किसी को भी मुजरिम ठहराने के लिए सबूत की ज़रूरत होती है वकील साहब।
मैं ये साबित कर सकता हूँ कि इन सबने स्कॉट की जानबूझकर सोची समझी साजिश के तहत हत्या की थी। आपकी इजाज़त हो तो मैं इस केस का मुख्य गवाह जय गोपाल को अदालत में बुलाना चाहूँगा।
जय गोपाल गद्दार
जय गोपाल तुझे भी नौकर रख लिया इन लोगों ने।
कितने पैसे लिए हैं तूने?
देशद्रोही।
नमस्ते।
तुम स्कॉट मर्डर केस के बारे में क्या जानते हो?
लाला जी की हत्या के बाद एचआरए ने उनकी मौत का बदला लेने का फैसला किया था, जो बदला पूरा हुआ स्कॉट का खून करके। इन सब क्रांतिकारियों के साथ साथ मैं भी इसमें शामिल था। सुखदेव और राजगुरु ने इसका प्लान बनाया था और भगत सिंह ने स्कॉट को गोली मारी थी।
सभी बयानों से यह क्लियर हो जाता है कि भगत सिंह, चंद्रशेखर आज़ाद, सुखदेव, राजगुरु, इन सबने मिलकर स्कॉट का मर्डर किया। एक्ट 121 एंड 302 के अंडर इन तीनों को फांसी दी जाती है और इनका साथ देने वालों को उम्र कैद। I have signed the warrant of Chandrasekhar Azad.
अदालत ने चंद्रशेखर आज़ाद के नाम वारंट जारी कर दिया। एक दिन आज़ाद जब अपने कुछ साथियों के साथ बैठे आगे की योजना बना रहे थे, तभी पुलिस ने उनको घेर लिया। चारों तरफ़ से गोलियाँ चली। जब चंद्रशेखर आज़ाद को लगा कि वो यहाँ से निकल नहीं सकते, तो उन्होंने अपनी बंदूक से आखिरी गोली खुद को मार ली और अपना सपना सच कर दिखाया। आज़ाद हूँ, आज़ाद आया हूँ, आज़ाद ही जाऊँगा। भगत ने जो इनकलाब का सपना देखा था, वो सच होता जा रहा था। वॉइसरॉय इस बात से घबरा गया और उसने भगत सिंह, सुखदेव, राजगुरु की फांसी की तारीख से पहले ही उनकी फांसी के आदेश जारी कर दिए।
गांधी जी के निवास स्थान के बाहर गांधी हाय हाय के नारों की गूंज कुछ दिन तक गूंजी और फिर शांत हो गई। सभी जानते थे कि अगर गांधी चाहते तो ये फांसी रुकवा सकते थे। लाखों क्रांतिकारियों के एक ही सवाल का जवाब गांधी कभी नहीं दे पाए।
ਪੁੱਤਰ ਪੁੱਤਰ ਇੰਨੀ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਉਮਰ ਦੇ ਵਿੱਚ।
सत श्री अकाल जी।
ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਭਗਤ, ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ।
बाबूजी, अब ज़िंदगी मिली ना तो अब की बार आपके सपने ज़रूर पूरे करूँगा।
क्या कह रहा है मेरे बेटे?
मुझे माफ़ करना। बाबूजी, आज आज देश का सपना पूरा करने दो।
ਭਗਤ, ਕੀ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਪੁੱਤਰ?
चलता हूँ माँ। जाते जाते गले भी नहीं लगाएगी।
पुत्र तू हम सबको छोड़ के चला जाएगा कि पुत्र ना
जा कहाँ रहा हूँ माँ? मैं तो मैं तो तेरी सांसों से जुड़ा हूँ। जब जब तू सांस लेगी, मुझे पाएगी। छुटकी का ख्याल रखना।
ना पुत्र ना।
जब भारत आज़ाद होगा तो फिर आऊँगा मैं आज़ाद हवा के साथ।
भगत सिंह।
चलो, तुम्हारी फांसी का वक्त हो गया है।
चलो जेलर साहब।
मैं हथकड़ी नहीं लगवाऊँगा। आज ऐसे ही।
आज भी बांधोगे जेलर साहब? आज तो आज़ाद जाने दो।
जो बरसों तक लड़े जेल में उनकी याद करे। जो फांसी पर चढ़े खेल में उनकी याद करे। जो बरसों तक लड़े जेल में उनकी याद करे। जो फांसी पर चढ़े खेल में उनकी याद करे। जो बरसों तक लड़े जेल में।
याद करे काला पानी को, अंग्रेजों की मनमानी को, कोलू में जुट तेल पेरते सावरकर से बलिदानी को। याद करे सालाजारों को, जारों के अत्याचारों को, साइबेरिया के निर्वासित शिविरों के हाहाकारों को। जो बरसों तक लड़े जेल में, बलिदानों की बेला आई, लोकतंत्र दे रहा दुहाई, स्वाभिमान से वही जिएगा जिससे कीमत गई चुकाई। बलिदानों की बेला आई, लोकतंत्र दे रहा दुहाई, स्वाभिमान से वही जिएगा जिससे कीमत गई चुकाई। मुक्ति मांगती शक्ति संगठित युक्ति सुसंगत भक्ति अकंपित कृति तेजस्वी घृति हिम गिरिसी मुक्ति मांगती गति अप्रतिहत। अंतिम विजय सुनिश्चित पथ में क्यों अवसाद करे? जो फांसी पर चढ़े खेल में उनकी याद करे, जो बरसों तक लड़े जेल में।
कोई आखिरी ख्वाहिश?
एक बार हम गले मिलना चाहते हैं।
हाँ हाँ ज़रूर ज़रूर।
भगत,
सुखदेव,
राजगुरु,
राज,
भगत सिंह, राजगुरु,
इनकलाब।
जिंदाबाद।
जिंदाबाद।
किसी के नाम अपनी ज़िंदगी बिता देना और अपनी मौत को भी उसी के नाम कर देना, सुनने में ये बात अच्छी लगती है, लेकिन असल में रोंगटे खड़े कर देती है।
हम सबने ईश्वर को कभी नहीं देखा, लेकिन भगत सिंह को ईश्वर का रूप कहें तो शायद गलत नहीं होगा, क्योंकि ईश्वर ही बिना किसी खून के रिश्ते के सबकी सहायता करता है। शत शत प्रणाम है इन शहीदों को, जिनकी वजह से हम आज एक एक आज़ाद सांस ले रहे हैं। भगत का तात्पर्य।